अनुसंधान की संपूर्ण प्रक्रिया में हम देख रहे हैं कि किस प्रकार हम क्रमबद्ध रूप से पहले आंकड़ों को एकत्रित करते हैं, उनको संकलित करते हैं और उसके बाद हमने देखा कि उन आंकड़ों का हम सारणीयन करते हैं। सारणीयन की विशेषताओं और उसके महत्व में हमने जाना था कि किस प्रकार ये जो टेबुलेशन हम करते हैं, सारणीयन करते हैं, वो हमको हेल्प करते हैं जब हम उनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं। जब हम उनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं, यानी कि चित्रों द्वारा जब हम उनका प्रदर्शन करते हैं। तो आज के अध्याय में हम इन सारणियों को ग्राफ के आधार पर प्रस्तुत किस प्रकार करते हैं ये देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि समंकों को चित्रों द्वारा प्रदर्शित क्यों किया जाता है, क्या कारण, क्या उद्देश्य है इसके। जब हम आ, किसी भी चीज को देखकर याद करने की कोशिश करते हैं या समझने की कोशिश करते हैं तो आप देखते होंगे कि वो जो मेमोरी है वो काफ़ी लंबे समय तक हमारे दिमाग में रह जाती है। बिल्कुल वैसे ही आंकड़ों को जब हम अस्त व्यस्त लिखते हैं, उसकी अपेक्षा जब हम उनका टेबुलेशन कर देते हैं यानी सारणीयन कर देते हैं तो वो काफ़ी व्यवस्थित हो जाते हैं और लंबे समय तक हमें याद रहने में भी सहायक होते हैं। लेकिन जब उन्हीं आंकड़ों को हम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कर देते हैं, जब हम उन्हें उनके आधार पर ग्राफ बना देते हैं, तो जो एक पिक्चर तैयार होता है वो उन ग्राफ को, उन आंकड़ों को बहुत अच्छे से समझने में हमारे लिए हेल्पफुल होता है और जो वो जो चित्र है वो काफ़ी लंबे समय तक हमको याद रह सकते हैं। तो इन्हीं कुछ आधारों पर हम जो आंकड़े हम एकत्रित करते हैं उनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं। बहुत सारे इसके टाइप होते हैं, बहुत सारे आधार पर हम ग्राफ बनाते हैं। आइए हम देखते हैं कि किस किस तरह से हम ग्राफ बनाएंगे। सबसे पहली बात हम करते हैं दंड चित्र यानी कि बार ग्राफ की। बार ग्राफ जब हम बनाते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत साधारण से आंकड़े जो हमको मिलते हैं उनको एक बिंदु रेखीय प्रदर्शन के आधार पर यानी सिंपल जो बिंदु हम जो आंकड़े लेते हैं उनके आधार पर हम रेखा के आधार पर दंड चित्र बनाते हैं। उसके बाद हम आयात चित्र देखते हैं। आयात चित्र में हम विभिन्न समंकों को कुछ इस प्रकार से ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं कि जब वो बनकर तैयार होते हैं तो आयात की तरह वो बन जाते हैं। आगे हम इसको और विस्तार से अध्ययन करेंगे।
वैसे ही वृत्त चित्र भी हम इसके अंतर्गत बनाते हैं। जब हमको जो आंकड़े प्राप्त हुए हैं उनको कई भागों में या परसेंटेज के हिसाब से या क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग भागों में विभाजित करके प्रेजेंट करना होता है, शो करना होता है, तो वहां पर हम वृत्त चित्र का प्रयोग करते हैं। ठीक उसी तरह हम तस्वीरों का प्रयोग करते हैं। कई बार हम अपने आंकड़ों को प्रस्तुत करने के लिए बहुत सी तस्वीरों का प्रयोग करते हैं। आगे हम देखेंगे कि किस प्रकार हम इन तस्वीरों का उपयोग करते हैं। साथ ही हम नक्शों का प्रयोग भी अपने सांख्यिकी आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए करते हैं। तो ये कुछ ऐसे टाइप्स हैं जिनके आधार पर हम अपने इस पूरे अध्याय में आंकड़ों को ग्राफ के रूप में प्रस्तुत करेंगे। अब हम देखते हैं कि इन चित्रों की उपयोगिता क्या है। क्या आंकड़े केवल सारणीबद्ध करना ही इनको पर्याप्त नहीं है? क्यों इनके लिए हम चित्रों का उपयोग करते हैं, क्यों हम ग्राफ बनाते हैं? तो अगर हम उपयोगिता की बात करें तो सबसे पहले इसकी उपयोगिता है कि चित्र जो होते हैं, जैसे मैंने भी आपको बताया कि सरल और बोधगम्य होते हैं। यानी जब हम चित्रों के द्वारा किसी चीज़ को पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो हम काफ़ी सरलता से उसको समझ पाते हैं और वो काफ़ी लंबे समय तक हमको याद रह जाते हैं। इसी तरह इसकी दूसरी उपयोगिता ये है कि आकर्षक दिखते हैं। नॉर्मल हम आंकड़ों को अस्त व्यस्त लिख दें या सारणीबद्ध कर दें, हम उनका टेबुलेशन कर दें, उसकी अपेक्षा जब हम उनका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं, जब हम ग्राफ बना देते हैं, तो वो कहीं अधिक आकर्षक दिखने लगते हैं। साथ ही इसकी एक उपयोगिता ये भी है कि यहाँ पर जो ये ग्राफ बनाए जाते हैं, इनमें किसी विशेष उपयोगिता, किसी विशेष दक्षता की आवश्यकता बहुत ज़्यादा नहीं होती है। सामान्य व्यक्ति, जो भी सामान्य ज्ञान वाला व्यक्ति है, वो इन आंकड़ों के टेबुलेशन को या सारणी को देख के काफ़ी अच्छे तरीके से ग्राफ को बना सकता है। तो विशेष दक्षता की यहाँ पर कोई आवश्यकता नहीं होती। साथ ही हम देखते हैं कि ये जो आंकड़े होते हैं, इनके आधार पर जब ग्राफ बना दिए जाते हैं तो वो स्मरणीय हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि काफ़ी लंबे समय तक वो हमारे दिमाग में रहते हैं। जब चित्रों के आधार पर हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं, उसका अध्ययन करते हैं, तो वो काफ़ी लंबे समय तक हमको याद रहते हैं। वैसे इसकी उपयोगिता कही जा सकती है कि इससे समय और श्रम की बचत होती है। यानी किसी चीज़ को आंकड़ों के रूप में किसी को समझाने से बेहतर है कि हम उसको चित्र के द्वारा प्रेजेंट करके दे दे, चित्र बनाकर दे दे, तो जितनी भी उस अनुसंधान के बारे में जानकारियां हैं, किस चीज़ में कमी हुई, किस में बढ़ोतरी हुई, क्या परसेंटेज है कमी या वृद्धि का, वो सारी चीज़ें ग्राफ के आधार पर हम बहुत कम समय में आसानी से समझा सकते हैं। साथ ही इसकी एक और उपयोगिता देखें तो हम देखते हैं कि तुलना करने में सहायक होते हैं। जब हम ग्राफ का प्रेजेंटेशन करते हैं, हम दो आधारों पर जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो ग्राफ की जो बढ़त और कमी है या जो कर्व बनता है उसके आधार पर हम बहुत आसानी से दो तरह के आंकड़ों की तुलना कर सकते हैं। इन सब के बारे में हम विस्तार से जानकारी इस अध्याय में आगे प्राप्त करेंगे।
अब अगर हम इसकी सीमाओं की बात करें, हालाँकि जो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है वो सांख्यिकी की पूरी प्रक्रिया को समझने में काफ़ी हेल्पफुल रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं इसकी कुछ सीमाएँ भी हैं। इसकी सीमाओं की अगर हम बात करें तो इसकी सबसे पहली सीमा तो ये है कि इसे बनाने के लिए और तुलना करने के लिए अगर हम बात करें कि तुलना की जा सकती है, जैसे कि हमने इसके उपयोगिता में देखा, तो गुणों की समानता होनी आवश्यक है। यानी कि जिन दो ग्राफों की तुलना की जा रही है वो समान गुण के होने चाहिए। अगर जनसंख्या से संबंधित कोई तुलना करनी है तो दोनों ग्राफ जनसंख्या से संबंधित हो, या कृषि उपज से संबंधित अगर कोई तुलनात्मक अध्ययन करना है तो जो दोनों ग्राफ हो वो कृषि उपज से संबंधित हो। यानी कहने का मतलब है कि गुणों में समानता होना आवश्यक है। दूसरी अगर हम इसकी सीमा की बात करें हम तो देखते हैं कि सूक्ष्म अंतर जो होते हैं, बहुत छोटे से जो अंतर होते हैं, जैसे 4.5 और 5, अगर इन दोनों के बीच के अंतर को हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से ढूंढना चाहें तो कहीं ना कहीं वो दिखाई नहीं देते हैं। तीसरी इसकी एक सीमा ये हो सकती है कि जो बहुगुणी सूचनाएँ जब होती है, जहाँ पे हमको बहुत सारे टाइप के, बहुत सारे प्रकृति के आंकड़ों को यहाँ पर ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करना होता है, वहाँ पर ग्राफ बनाना काफी मुश्किल हो जाता है। अगली हम इसकी सीमा की बात करें तो हम देखते हैं कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो सूक्ष्म अंतर होते हैं वो पकड़ में नहीं आते, तो यही कारण है कि कहीं ना कहीं इसमें परिशुद्धता में थोड़ी सी कमी आ जाती है। साथ ही जो आंकड़े होते हैं अगर हम उनका, उनको ग्राफ पेपर में ना बनाएं, अनुमान के आधार पर अगर हम उनको बनाएं तो कहीं ना कहीं वो जो आंकड़े हैं, जो टेबुलेशन हुआ है, सारणियन जो हुई है, उसकी वास्तविक स्थिति को वो प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं। अब हम देखते हैं कि चित्र बनाने के नियम क्या है, यानी कि चाहे हम सामान्य रेखा चित्र बनाएं या दंड चित्र, या हमने अभी तक जो प्रकार पढ़े हैं सांख्यिकी के अंतर्गत ग्राफ के, उन सबको बनाने के कुछ नियम होते हैं, कुछ नियम को ध्यान में रख के ही हमको उन चित्रों को बनाना है। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से नियम हमको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहली बात तो शीर्षक है। कोई भी ग्राफ जब हम बनाते हैं तो उसका शीर्षक हमको सबसे पहले डालना होता है कि आपने वो ग्राफ जनसंख्या से संबंधित बनाया है, कृषि उपज से संबंधित बनाया है, साक्षरता पे किए गए किसी अनुसंधान से संबंधित है, यानी कि जो भी आपके अनुसंधान का विषय है वो आपको शीर्षक के रूप में ग्राफ के साथ डालना है। दूसरे हम इसके नियम की बात करें तो हम देखते हैं कि चित्रों का जो चयन है वो उसकी प्रकृति के अनुसार उपयुक्त होना चाहिए। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि बहुत सारे टाइप के चित्र होते हैं। आगे हम देखेंगे कि इन चित्रों के अंदर भी बहुत सारे प्रकार होते हैं। तो अनुसंधान की प्रकृति के अनुसार हमको आ, हमारा जो अनुसंधान का विषय है उसके अनुसार हमको चयन करना होगा कि किस तरह का चित्र आ, हमारे हमारे पास जो डेटा है उनको यहाँ पर प्रस्तुत करने के लिए उपयुक्त है।
अगली अगर हम इसके नियम की बात करें तो हम देखते हैं कि आकार जो है वो उपयुक्त होना चाहिए। बहुत बड़ा ग्राफ भी समझने में थोड़ी सी परेशानी होती है और अगर बहुत छोटा ग्राफ भी बनाए तो कहीं ना कहीं वो उद्देश्य को पूरा का पूरा वो उद्देश्यपूर्ण नहीं होता है। तो ग्राफ का जो आधार होता है वो उपयुक्त होना चाहिए। अगले अगर हम इसके नियम की बात करें तो हम देखते हैं कि पैमाना हमको सही लेना होता है। कई बार जब हम ग्राफ, बिना ग्राफ पेपर के ग्राफ बनाते हैं तो या तो हम स्केल के आधार पर एक निश्चित दूरी निर्धारित कर लेते हैं और या फिर अंदाजा लगा के दूरी निर्धारित करते हैं। जैसे अगर हमको आ, किसी ग्राफ को इस तरह से बनाना हो जहाँ पर हम सामान्य दूरी रखते हैं, जैसे 10, 20, 30, 40, तो ये जो दूरी है ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पर समान होनी चाहिए ग्राफ पेपर में अगर हम बनाते हैं तो भी और स्केल के आधार पर अगर हम बनाते हैं तो भी। लेकिन इसी दूरी को कई बार हम अनुमानित आधार पर बनाते हैं और कुछ इस तरह से हम जब दूरी निर्धारित कर लेते हैं तो आप देखते हैं कि जो इसके दंड है बीच-बीच के, उसके आपस में जो दूरियां हैं वो किसी में कम है किसी में ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं वो बहुत अटपटे से भी लगते हैं और एक्चुअल जो उनका चित्र निकल के आना चाहिए आंकड़ों के द्वारा वो नहीं आ पाता है। तो एक इस चीज़ का पैमाने का ध्यान रखना यहाँ पर बहुत ज़रूरी होता है। दूसरी बात कि यहाँ पर हम इसको आकर्षक बनाने के लिए चिन्हों का प्रयोग कर सकते हैं, हम रंगों का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आपने ग्राफ में आप क्या प्रेजेंट करना चाहते हैं उस, उसके लिए हम कोई चिन्ह बना दे या अलग-अलग करके हम उसको कोई कलर दे दे, कलरफुल कर दे, तो वो बहुत ज़्यादा आकर्षित भी लगने लगते हैं। वैसे ही इसमें हम संकेतों का प्रयोग कर सकते हैं कि आपने कहीं पे कर्व बनाया है या आपने कहीं पे बढ़त दिखाई है, जैसे हम पहले भी हमने देखा अध्याय में जब हम शेयर मार्केट के बारे में देखते हैं तो किस तरह से संकेत नीचे गिरता हुआ मार्केट या ऊपर बढ़ता हुआ मार्केट, उसके हम संकेत बताते हैं, तो उनका प्रयोग भी आप अपने ग्राफ को आकर्षक बनाने के लिए कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार हमको एक महत्वपूर्ण बात और ध्यान में रखनी है, फुट नोट यानी कि टिप्पणी भी हम अपने ग्राफ के साथ ऐड कर सकते हैं। अगर उस पूरे ग्राफ में आपको कोई ऐसा बिंदु ऐसा लगता है जिसको फिर से आपको स्पष्ट करना जरूरी लग रहा है, तो आप ग्राफ के बाहर या नीचे की जगह में आप उसको टिप्पणी के रूप में भी लिख सकते हैं। तो अगर इन सारे नियमों को फॉलो करते हुए हम किसी ग्राफ का निर्माण करेंगे तो जाहिर सी बात है कि एक काफ़ी अच्छा समझने योग्य और सुव्यवस्थित ग्राफ हम बना पाएंगे। अब क्या होते हैं चित्र और इनके कितने प्रकार हैं, कितने क्लासिफिकेशन है, क्या वर्गीकरण है, इसको हम पहले संक्षिप्त में देखेंगे और उसके बाद हम इसका विस्तृत अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं चित्रों के प्रकार। चित्रों के प्रकार को यहाँ पर हमने किस प्रकार से वर्गीकृत किया है। एक विमा चित्र, वन डायमेंशनल ग्राफ डायग्राम, द्विविमा चित्र, त्रिविमा चित्र, चित्रलेख और उसके बाद मानचित्र। तो ये कुछ ऐसे मुख्य आधार हैं जिन पे हम चित्रों का वर्गीकरण करते हैं, लेकिन इसके अंदर भी बहुत सारे वर्गीकरण हैं। जैसे कि जो एक विमा चित्र है वो अपने आप में दो भागों में बटा हुआ है। एक विमा चित्र को हम सरल रेखा चित्र से भी बनाते हैं, यानी लाइन डायग्राम से भी बनाते हैं, और इसको हम दंड चित्र यानी कि बार डायग्राम से भी बनाते हैं। अब अगर हम दंड चित्र यानी कि बार डायग्राम के वर्गीकरण की बात करें तो ये भी अपने आप में कई चित्रों में बटा हुआ होता है, यानी कई टाइप का ये हो सकता है। जैसे कि दंड चित्र जो है उसके अंतर्गत सरल दंड चित्र, द्विदिशा दंड चित्र, अंतर्विभक्त दंड चित्र, प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र, मिश्रित दंड चित्र, स्तूप दंड चित्र, विचलन दंड चित्र, सरकन यानी कि स्लाइडिंग डायग्राम, ये इतने सारे दंड चित्र हम इसके अंतर्गत बना सकते हैं। अब इनमें भी दो दंड चित्र ऐसे हैं जिनके अंतर्गत कई दंड चित्र शामिल हैं, तो उनका भी वर्गीकरण हम कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम सरल दंड चित्र की बात करें तो वो भी अपने आप में दो भागों में बटा हुआ है। सरल दंड चित्र को हम उदग्र यानी कि वर्टिकल फॉर्म में भी बना सकते हैं और क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल फॉर्म में भी बना सकते हैं। वैसे ही अगर हम मिश्रित दंड चित्र की बात करें तो इसे हम तीन तरह से बना सकते हैं। मिश्रित दंड चित्र को हम युगल दंड चित्र, त्रिदंड चित्र और बहुदंड चित्र के रूप में भी बना सकते हैं। इस पूरे दंड चित्र को हम किस तरह से बनाएँगे इसका अब हम आगे विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं एक विमा चित्र के अंतर्गत जो सरल दंड, सरल रेखा चित्र है वो किस प्रकार का बनाया जाता है। रेखा चित्र की अगर हम बात करें तो जैसे कि नाम से स्पष्ट है, केवल रेखा के आधार पर चित्रों को प्रदर्शित किया जाता है, यानी जो आंकड़े होते हैं उनको उनकी प्रकृति के आधार पर रेखा, रेखांकित करके सीधी रेखा के द्वारा हम इसको प्रदर्शित करते हैं। ज्यादातर ये वहां पर यूज होता है ये दंड चित्र जहां पर इकाइयों की संख्या जो होती है वो बहुत अधिक होती है, तो वहां पर हम आयात चित्र जैसा कुछ, ब्लॉक जैसा कुछ ग्राफ जब नहीं बना पाते तो सीधी सरल रेखा के द्वारा हम ग्राफ का प्रेजेंटेशन करना ज्यादा सही समझते हैं। तो एक तो सीधी रेखा बनती है और इकाइयों की संख्या यहाँ पर अधिक होती है तब हम इसका प्रयोग करते हैं। और दूसरी एक हम इसकी विशेषता और यह भी कह सकते हैं कि इसमें जो दंड बनते हैं उसमें मोटाई नहीं होती, क्योंकि हमने देखा कि रेखा का ही प्रयोग करना है, दंड यहाँ पर हम बनाते ही नहीं है, तो दंड जो भी जो मान इसके मानचित्र बनते हैं उसमें मोटाई नहीं होती है। आइए एक उदाहरण के द्वारा इस रेखा चित्र को और अच्छे से समझें।
इस उदाहरण में कुछ व्यक्तियों की आय को सारणीबद्ध किया गया है। इस सारणी के आधार पर रेखा चित्र का प्रदर्शन करना है। यहाँ पर इस सारणी के आधार पर सबसे पहले हम रेखा OX का निर्माण करेंगे, जो व्यक्तियों को प्रदर्शित करेगी, और रेखा OY का निर्माण हम आय को प्रदर्शित करने के लिए करेंगे। अब इस सारणी के आधार पर हम देख रहे हैं कि व्यक्ति ए की आय पचास रुपए है, व्यक्ति बी की आय सौ रुपए है, व्यक्ति सी की आय दो सौ रुपए है, व्यक्ति डी की आय तीन सौ रुपए है, व्यक्ति ई की आय चार सौ रुपए है, व्यक्ति एफ की आय छह सौ रुपए है, व्यक्ति जी की आय सौ रुपए है, व्यक्ति एच की आय पचास रुपए है, व्यक्ति आई की आय दो सौ रुपए है और व्यक्ति जे की आय सौ रुपए है। तो इस प्रकार जैसे कि हमने जाना था कि रेखा चित्रों के प्रदर्शन के आधार पर जब हमको ग्राफ का निर्माण करना होता है तो एक साधारण सी रेखा हमको रेखा चित्रों के आधार पर प्राप्त होती है।
तो आपने देखा कि एक विमा चित्र के अंतर्गत सरल रेखा चित्र जो है वो कब बनाया जाता है और किस प्रकार बनाया जाता है। अब आइए देखते हैं कि एक विमा चित्र के अंतर्गत दंड चित्र किस प्रकार बनाया जाता है। जब हम दंड चित्र की बात करेंगे तो यहाँ पर क्योंकि बार डायग्राम है तो ज़ाहिर सी बात है कि जो आ, उसके पैमाने होंगे, मानक जो होगा वो सीधी रेखा ना होकर एक मोटा जो चौड़ा आकार का, चौड़े आकार की जो आयतें होती है उस तरह से वो प्रेजेंट किया जाएगा। साथ में इसकी जो मोटाई होती है कुछ इस तरह से ये डायग्राम बनेगा। इसकी जो मोटाई होती है वो सभी जो आरेख है इसके सब में समान होनी चाहिए। एक इसकी एक विशेषता ये भी हो सकती है कि दंडों के बीच की जो दूरियाँ हैं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दूरियाँ जो है वो समान होनी चाहिए, और आप चाहें तो इसको आकर्षक बनाने के लिए रंगों का उपयोग भी कर सकते हैं। आ, कैसे सारणी के आधार पर हम इसको बना सकते हैं, इसका एक उदाहरण आइए देखते हैं। तो आपने देखा कि किस प्रकार हम दंड चित्र का प्रयोग करते हैं, कैसे हम उसको आकर्षक बनाते हैं और समझने योग्य बना सकते हैं। दंड चित्र अपने आप में दो भागों में बटा होता है, उदग्र दंड चित्र यानी कि वर्टिकल दंड दंड चित्र और हॉरिजॉन्टल यानी कि क्षैतिज। आइए एक उदाहरण द्वारा उदग्र चित्र और क्षैतिज चित्र दोनों को समझने का प्रयास करते हैं।
दंड चित्र के अंतर्गत जब हम उदग्र सरल दंड चित्र का प्रयोग करते हैं तो इस उदाहरण के आधार पर हम देखते हैं कि यहाँ पर कुछ शहरों और उनकी मृत्यु दर प्रति एक हज़ार में एक सारणीबद्ध रूप से प्रस्तुत की गई है। इस सारणी के आधार पर जब हम उदग्र दंड चित्र का निर्माण करते हैं तो सबसे पहले हम रेखा ओ एक्स पर शहरों का नाम अंकित करते हैं और रेखा ओ वाई पर मृत्यु दर को हम अंकित करेंगे। क्योंकि हमने जाना कि हमारा ये प्रयास होना चाहिए कि सबसे ऊँचा दंड चित्र बाएँ में और फिर ऊंचाई के क्रम में धीरे-धीरे नीचे घटता हुआ अगर बनाया जाए तो ज़्यादा आकर्षक लगता है। तो इसी आधार पर हम सारणी में सबसे ऊँचा यानी कि सबसे अधिक जो वैल्यू है उसको हम पहले लेंगे। तो अगर हम इस आधार पर चित्र का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे पहले शहर नागपुर का जो मृत्यु दर है वो है 323। उसके बाद अगर हम देखें तो मुंबई की जो मृत्यु दर है वो है दो सौ चौहत्तर, चेन्नई की जो मृत्यु दर है वो है दो सौ इक्यावन, कोलकाता की मृत्यु दर है 244, पेरिस की मृत्यु दर तिरानवे, बर्लिन की बयानवे, लंदन की छियासठ और शिकागो की तेईस। तो इस आधार पर हम इस उदग्र सरल दंड चित्र का निर्माण बढ़ते से घटते हुए क्रम में कर लेंगे। यहाँ पर हमने जो पैमाना लिया है उसमें हमने वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर 50 शिशु का हमने यहाँ पर पैमाना लिया है। इसी तरह के दंड चित्र को जब हम उदग्र न बनाकर क्षैतिज दंड चित्र का निर्माण करते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस सारणी में वर्षों को दिया गया है और उस वर्ष में आयात किए गए अनाज का एक प्रस्तुतिकरण यहाँ किया गया है। इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स पर हमने वर्ष को अंकित किया है और रेखा ओ वाई पर हमने लाख में जो है वो आयात किया गया है उसे हमने अंकित किया है। यहाँ हमने y अक्ष पर पैमाना लिया है जो कि एक सेंटीमीटर जो है वो 10 लाख मीट्रिक टन को दर्शाएगा। टेबल के आधार पर अगर हम ग्राफ बनाना प्रारंभ करें तो हम देखते हैं कि वर्ष 1966 में आयात 103 लाख मीट्रिक टन, उन्नीस सौ सड़सठ में सत्यासी, उन्नीस सौ अड़सठ में संतावन, उन्नीस सौ उनहत्तर में अड़तीस, उन्नीस सौ सत्तर में छत्तीस, 1971 में 22 और 1972 में 5 लाख मीट्रिक टन आयात किया गया। इस प्रकार जब हम इस रेखा चित्र को देखते हैं तो ये हमें क्षैतिज सरल दंड चित्र के आधार पर प्राप्त होता है।
तो हमने देखा कि किस प्रकार दंड चित्र के अंतर्गत हम क्षैतिज दंड चित्र और उदग्र दंड चित्र का निर्माण करते हैं। अब आइए देखते हैं कि द्विदिशा दंड चित्र क्या है और किस प्रकार बनाया जाता है। द्विदिशा दंड चित्र के बारे में अगर हम कुछ मुख्य बिंदुओं को देखें तो हम देखते हैं कि जो द्विदिशा दंड चित्र होता है वो परस्पर दो विरोधी गुणों को प्रदर्शित करता है। जैसे हम कह सकते हैं कि लाभ हानि को एक साथ प्रेजेंट करना है, आय व्यय को एक साथ प्रेजेंट करना है, साक्षरता निरक्षरता को एक साथ प्रेजेंट करना है। तो ये दो विपरीत गुणों को एक साथ प्रदर्शित करने के लिए बनाया जाता है। कैसे बनाते हैं हम द्विदिशा दंड चित्र, आइए एक उदाहरण के द्वारा और अच्छे से समझते हैं।
द्विदिशा दंड चित्र के लिए दिए गए सारणी को हम रेखा चित्र के आधार पर जब बनाएँगे तो हम देखते हैं कि इस सारणी के आधार पर जो रेखा चित्र बनेगा वो दोनों ही दिशाओं में आएगा, क्योंकि ये विपरीत संबंधों को दर्शा रहा है। भारत सरकार के वर्ष 1980 से लेकर 1987 तक के यहाँ पर आय और व्यय दोनों ही आंकड़े दिखाई दे रहे हैं। तो क्योंकि आय और व्यय दोनों विपरीत आंकड़े हैं, इसलिए यहाँ पर हम द्विदिशा दंड चित्र का निर्माण कर रहे हैं। जब हम इसका ग्राफ बनाते हैं तो हम देखते हैं कि रेखा ओ वाई पर हम धनात्मक चर यानी कि आय को अंकित करेंगे। रेखा ओ वाई जो कि ऊपर की दिशा में बढ़ रहा है, यहाँ पे सारे धनात्मक चर अगर हम अंकित करते हैं तो हम देखते हैं कि वर्ष 1980-81 में आय 405 करोड़ रुपए, 1981-82 में आय 509 करोड़ रुपए, उन्नीस सौ बयासी तिरासी में आय चार सौ उनतीस करोड़ रुपए, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में आय 409 करोड़ रुपए, उन्नीस सौ चौरासी पचासी में आय चार सौ उनचास करोड़ रुपए, उन्नीस सौ पचासी छियासी में आय चार सौ पंचानवे करोड़ रुपए, उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में जो आय है वो चार सौ पचासी करोड़ रुपए प्राप्त हुई है। यहाँ हमने y अक्ष पर पैमाना जो है वो एक सेंटीमीटर बराबर 50 करोड़ रुपए को आंका है। अब क्योंकि ये विपरीत संबंध यानी कि व्यय को भी दर्शाते हुए बनाया जाएगा, इसलिए y का को हम नीचे की ओर यानी कि ऋणात्मक जो उसका और छोर है उधर भी हम इसकी प्रविष्ट, इसका ग्राफ बनाएँगे तो हम देखते हैं कि 1980-81 में 346 करोड़ रुपए व्यय हुआ है, उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए, उन्नीस सौ बयासी तिरासी में 390 करोड़ रुपए, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में 401 करोड़ रुपए, उन्नीस सौ चौरासी पचासी में 416 करोड़ रुपए, उन्नीस सौ पचासी छियासी में चार सौ बयासी करोड़ रुपए और उन्नीस सौ छियासी सत्तासी में 536 करोड़ रुपए का व्यय हुआ है। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि इस ग्राफ में दो विपरीत जो गुण है उनको यहाँ पर दर्शाया गया है और इसके आधार पर ये द्विदिशा उदग्र क्षैतिज दंड चित्र यहाँ पे हमको प्राप्त होता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार विपरीत गुणों को प्रदर्शित करता हुआ द्विदिशा दंड चित्र का निर्माण हम करते हैं। अब इसके बाद आइए हम देखते हैं कि अंतर्विभक्त दंड चित्र जो होता है वो किस प्रकार बनाया जाता है, लेकिन उसके पहले हम ये जान लेंगे कि क्या है अंतर्विभक्त दंड चित्र और क्या है इसके मुख्य बिंदु। अंतर्विभक्त दंड चित्र की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर ये जो दंड चित्र है वो तब बनाया जाता है जब कुल योग से संबंधित आंकड़े दिए हो, विभिन्न विभागों से संबंधित आंकड़े दिए हो, और एक हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो दंडों का हम प्रयोग करेंगे उनकी, उनका जो क्षेत्र होगा वो समान होगा। तो एक उदाहरण के द्वारा आइए देखते हैं कि अंतर्विभक्त दंड चित्र का निर्माण हम किस प्रकार करेंगे।
अंतर्विभक्त दंड चित्र के लिए यहाँ पर हमको एक सारणी प्राप्त है जिसके अंतर्गत तीन स्कूल दिए हुए हैं और उनके विभिन्न विषयों का यहाँ पर विभाजन किया गया है। जैसे कि हमने जाना कि अंतर्विभक्त दंड चित्र में विभिन्न विभाग होते हैं और योग का भी स्पष्टीकरण वहाँ पर कहीं ना कहीं किया जाता है। सबसे पहले हम टेबल को समझें। इस टेबल में हम देख रहे हैं कि स्कूल अ के जो विद्यार्थी हैं उसमें कला में 1000, वाणिज्य में 500 और विज्ञान में 500 विद्यार्थी हैं, यानी कुल मिलाकर स्कूल अ में 2000 विद्यार्थी हैं। इस प्रकार स्कूल ब में 1200 विद्यार्थी कला के, 600 विद्यार्थी वाणिज्य के और 1200 विज्ञान के विद्यार्थी हैं, यानी कि 3000 कुल विद्यार्थी हैं। इसी प्रकार स्कूल स में कला के 2400, वाणिज्य के 400 और विज्ञान के 1200 विद्यार्थी हैं, यानी कि कुल मिलाकर 4000 विद्यार्थी हैं। अब अगर इस टेबल के आधार पर हम इनका ग्राफ, इनसे ग्राफ का निर्माण करें तो सबसे पहले हमको इनके लिए संकेतों का चयन कर लेना होगा। कला, वाणिज्य और विज्ञान के लिए हम भिन्न भिन्न रंगों के आधार पर दर्शाएंगे।
ये संकेत इन विभिन्न विषयों को अलग-अलग प्रदर्शित करने के लिए काफी महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। यहाँ पर ग्राफ बनाते समय हम रेखा ओ एक्स पर स्कूल और रेखा ओ वाई पर विद्यार्थियों की संख्या अंकित करेंगे। अगर हम अ स्कूल का ग्राफ यहाँ बनाएं तो हम देखते हैं कि अ स्कूल में कला के विद्यार्थी 1000 है। स्कूल अ में वाणिज्य के विद्यार्थी 500 है और स्कूल अ में विज्ञान के विद्यार्थी 500 हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि स्कूल अ में कला के 1000 विद्यार्थियों के बाद हमने वाणिज्य के विद्यार्थियों को 1500 तक लिया है, यानी कि ये केवल 500 विद्यार्थियों को दर्शाएगा। और उसके बाद हमने विज्ञान के विद्यार्थियों को 1500 से 2000 यानी कि 500 तक की संख्या को ही यहाँ पर हमने लिया है। ठीक इसी प्रकार हम स्कूल ब और सा के लिए भी विद्यार्थियों की संख्या को लेंगे। स्कूल ब में कला के 1200 विद्यार्थी, वाणिज्य के 600 विद्यार्थी और विज्ञान के 1200 विद्यार्थी हैं। इसी प्रकार स्कूल स में कला के 2400 विद्यार्थी, वाणिज्य के 400 विद्यार्थी और विज्ञान के 1200 विद्यार्थी हैं। यहाँ पर वाई अक्ष पर जो पैमाना लिया गया है वो एक सेंटीमीटर में 500 विद्यार्थियों की संख्या को दर्शाता है। हम कला, वाणिज्य और विज्ञान तीनों विषय के लिए अलग-अलग चित्रों को प्रदर्शित करके इनको संकेत प्रदान करके इस पूरे ग्राफ को समझने योग्य बनाएंगे।
तो आपने देखा अंतर्विभक्त दंड चित्र के निर्माण की प्रक्रिया क्या है। अब इसी तरह देखते हैं प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र क्या है। प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम जो टोटल जो एरिया होता है ग्राफ का उसका एक मानदंड हम 100 मान लेते हैं, क्योंकि हमको प्रतिशत के आधार पर यहाँ पर दंड चित्र का निर्माण करना है। और उस 100 जो पूरा हमने एरिया माना हुआ है उसको हम जो भी आंकड़ों की प्रकृति है उसके आधार पर प्रतिशतों में विभक्त करके फिर हम उसको ड्रॉ करते हैं, ग्राफ का हम निर्माण करते हैं। आइए प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र को एक उदाहरण के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र में जैसा कि हमने जाना कि संपूर्ण क्षेत्रफल को 100 मानकर प्रतिशत के आधार पर ये विभाजित किए जाते हैं। जैसा कि हम यहाँ पर टेबल में देख रहे हैं कि विभिन्न वर्षों के साथ स्थायी खाता, बचत खाता और चालू खाता के प्रतिशत दिए हुए हैं और साथ में उनका योग भी दिया गया है। इस सारणी के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो तीनों ही प्रकार के खातों के लिए हमने अलग-अलग प्रकार के संकेत चिन्ह यहाँ पर अंकित कर लिए हैं। चालू खाते का संकेत चिन्ह आप देख रहे हैं, बचत खाते का देख रहे हैं और स्थायी खाते का देख रहे हैं। ये तीनों ही संकेत चिन्ह अपने आप में भिन्न-भिन्न है क्योंकि इन तीनों ही खातों के जो प्रतिशत है वो अलग-अलग हैं। यहाँ पर रेखा ओ एक्स पर हमने वर्षों को अंकित किया है और रेखा ओ वाई पर हमने इनके प्रतिशत को अंकित किया है। वर्ष 1980 में स्थायी खाता 40 प्रतिशत, बचत खाते में 30 प्रतिशत और चालू खाते में 30 प्रतिशत राशि जमा की गई, जिसका कुल योग 100 प्रतिशत रहा। इस प्रकार से ये हमको ग्राफ यहाँ पर मिल जाएगा। इन तीनों को ही हमने जो पूर्व में संकेत निर्धारित किए हैं उसके आधार पर हम वर्गीकृत कर लेंगे। 1985 में स्थायी खाते की जमा राशि 50 प्रतिशत, बचत खाते की 25 प्रतिशत और चालू खाते की 25 प्रतिशत, यानी कि कुल योग 100 प्रतिशत थी। इन्हें भी हम पूर्व में प्रदान किए गए संकेतों के आधार पर, संकेत चिन्हों के आधार पर अलग-अलग कर लेंगे। इसी तरह वर्ष 1990 में स्थायी खाते की जमा राशि 60 प्रतिशत, बचत खाते की 30 प्रतिशत और चालू खाते की जमा राशि 10 प्रतिशत, यानी कि कुल योग 100 प्रतिशत था। इन्हें भी हम तीनों खातों के संकेतों के आधार पर अलग-अलग प्रदर्शित कर लेंगे। यहाँ पर हमने y अक्ष पर जो पैमाना लिया है वो एक सेंटीमीटर में 20 प्रतिशत को प्रदर्शित करेगा।
प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र के बाद अब आइए देखते हैं मिश्रित दंड चित्र क्या है। मिश्रित दंड चित्र जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि जब बहुत सारे गुणों का मिश्रण हो जाता है, यानी हमको आंकड़े बहुगुणी प्राप्त होते हैं, तो उन आंकड़ों को हम मिश्रित दंड चित्र के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। लेकिन इसमें भी अपने आप में कई श्रेणियां हैं। जैसे मिश्रित अंतर्विभक्त दंड चित्र के बारे में हमने पहले भी जाना कि इसके अंतर्गत हम युगल दंड चित्र, त्रिदंड चित्र और बहुगुणी दंड चित्र का निर्माण करते हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि युगल दंड चित्र जो है वो मिश्रित अंतर मिश्रित दंड चित्र के अंतर्गत किस प्रकार से बनाया जाता है।
एक उदाहरण के द्वारा हम इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
मिश्रित दंड चित्र के अंतर्गत युगल दंड चित्र के लिए हमें ये एक सारणी प्राप्त है। इस सारणी के आधार पर जब हम युगल दंड चित्र का निर्माण करेंगे तो हम देखते हैं कि ये दो गुणों को किस तरह से प्रदर्शित करेगा। यहाँ हमने ग्राफ में ओ एक्स अक्ष पर देशों के नाम लिए हैं और ओ वाई अक्ष पर उत्पादन लिया हुआ है। रूस के बारे में अगर हम देखते हैं तो रूस में उत्पादन क्षेत्र सौ हजार हेक्टेयर है, लेकिन उत्पादन यहाँ पर दो सौ हजार मीट्रिक टन हुआ है। तो उत्पादन वाला जो क्षेत्र है उसको हमने यहाँ पर अलग तरीके से हाईलाइट किया हुआ है और जो उत्पादन का जो क्षेत्र है उसको हमने यहाँ पर अलग, ताकि दोनों गुणों में का जो अंतर है वो अलग-अलग से प्रदर्शित हो सके। ठीक उसी तरह अमेरिका का अगर हम उत्पादन क्षेत्र और उत्पादन देखें तो अमेरिका का उत्पादन क्षेत्र अस्सी हजार हेक्टेयर है और साथ में अमेरिका का अगर उत्पादन हम देखें तो उत्पादन दो सौ पचास हजार मीट्रिक टन है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उत्पादन क्षेत्र के लिए हमने यहाँ पर अलग संकेत का प्रदर्शन किया है और उत्पादन क्षेत्र को हमने यहाँ पर भी ब्लैंक छोड़ दिया है ताकि दोनों में अंतर दिख सके। ठीक इसी प्रकार जापान की अगर के अगर हम आंकड़ों को देखें तो देखते हैं कि उत्पादन जो क्षेत्र है वो एक सौ पचास हजार हेक्टेयर है और उत्पादन जो है वो एक सौ पचास हजार मीट्रिक टन है। तो दोनों ही क्षेत्रों का जब हमने ग्राफिकल प्रेजेंटेशन यहाँ पे किया तो दोनों को संकेतों के आधार पर हमने अलग-अलग कर लिया। यहाँ पर उत्पादन और उत्पादन क्षेत्र दोनों में अंतर स्पष्ट दिखाई दे रहा है। बिल्कुल वैसे ही भारत का जब हमने यहाँ पर बनाया ग्राफ तो हम देखते हैं कि उत्पादन क्षेत्र जो है वो सौ हजार हेक्टेयर है और उत्पादन जो है वो अस्सी हजार मीट्रिक टन है। यहाँ पर जब हम इसका ग्राफ बनाते हैं तो संकेत के आधार पर हम इस, इन दोनों को अलग-अलग करते हैं तो ये स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमने मिश्रित दंड चित्र के बारे में जानी थी वो हमने देखा था कि ये एक दूसरे से सटा कर तैयार किए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने इनका प्रदर्शन किया है। पैमाने की अगर हम बात करें तो पैमाना वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर पचास हेक्टेयर मीट्रिक टन दिया गया है।
युगल दंड चित्र का एक उदाहरण आपने देखा। यहाँ आपने देखा कि केवल दो गुण के आधार पर हमने दंड चित्र का निर्माण किया। ठीक इसी तरह जब तीन गुण हमारे सामने होते हैं आंकड़ों में तो वहाँ पर हम त्रिदंड चित्र का निर्माण करते हैं। त्रिदंड चित्र जो है वो भी मिश्रित दंड चित्र का ही एक भाग है। किस प्रकार इसका निर्माण किया जाता है, आइए एक, एक उदाहरण के द्वारा इसे अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
त्रिदंड चित्र के लिए हमको यहाँ पर एक सारणी प्राप्त है, जिसके अंतर्गत परीक्षा के वर्ष दिए गए हैं और तीन विषय कला, विज्ञान और वाणिज्य के विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पर अंकित की गई है। इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ बनाएँगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स पर हमने वर्ष को अंकित किया है और रेखा ओ वाई पर हमने विद्यार्थियों की संख्या को अंकित किया है। सबसे महत्वपूर्ण बात त्रिदंड चित्र में ये है कि संकेतों के आधार पर हमने तीनों ही विषय को अलग-अलग कर लिया है। जैसे कला के लिए हमने अलग संकेत दिया है, विज्ञान के लिए अलग संकेत दिया है और वाणिज्य के लिए अलग संकेत दिया है। अब अगर हम वर्ष 1988 के आंकड़ों को इस ग्राफ में दर्शाएँ तो हम देखते हैं कि वर्ष 1988 में कला के 600 विद्यार्थी, विज्ञान के 400 विद्यार्थी और वाणिज्य के 300 विद्यार्थी थे। इस प्रकार इनको संकेतों के आधार पर हमने अलग-अलग कर दिया है, जो कि इन विद्यार्थियों की अलग-अलग संख्या को स्पष्ट रूप से प्रदर्शित कर रहा है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी की अगर हम बात करें तो कला के 800 विद्यार्थी, विज्ञान के 500 विद्यार्थी और वाणिज्य के 500 विद्यार्थी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ग्राफ बनाने के बाद हमने संकेतों के आधार पर इन विद्यार्थियों की संख्या को अलग-अलग कर दिया। ठीक इसी प्रकार वर्ष 1990 में हम देखते हैं कि कला के 1000 विद्यार्थी, विज्ञान के 800 विद्यार्थी और वाणिज्य के 600 विद्यार्थी हैं। यहाँ पर भी ग्राफ बना, बनाकर हमने संकेतों के आधार पर इनका अलग-अलग चित्रण कर दिया है। इस पूरे ग्राफ में आप देख पा रहे हैं कि ये जो त्रिदंड चित्र है, इसमें तीन गुण कला, विज्ञान और वाणिज्य बताए गए हैं। तीनों को हम एक सी अवस्था में ही प्रस्तुत कर रहे हैं और चूँकि इसकी एक मुख्य बात यह है कि ये जो तीनों गुण हैं इनको हमको सटा कर ही बनाने हैं, सटा कर ही प्रदर्शित करने हैं, तो इनको हमने सटा कर प्रदर्शित किया है और संकेतों के आधार पर हमने इसको अलग-अलग तरह से वर्गीकृत भी कर दिया है। तो ये स्पष्ट रूप से एक त्रिदंड चित्र का जो ग्राफ है ये हमने तैयार कर लिया है। यहाँ अगर हम पैमाने की बात करें तो वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर में हमने 100 छात्रों को लिया है।
तो त्रिदंड चित्र के बारे में आपने जाना, आपने देखा कि किस प्रकार तीन गुणों के आंकड़े जब अंतर्विभक्त होते हैं तो उनके आधार पर हम मिश्रित दंड चित्र के अंतर्गत त्रिदंड चित्र का निर्माण करते हैं। अब अगर ये जो गुण है ये तीन से अधिक हो जाएँ तो वो बहुगुणी आंकड़े बन जाते हैं। इन आंकड़ों को ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करने के लिए हमको बहुगुणी चित्र का निर्माण यहाँ पर करना होता है। बहुगुणी चित्र, दंड चित्र जो है वो भी मिश्रित दंड चित्र का ही एक भाग है। आइए बहुगुणी दंड चित्र को एक उदाहरण के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
बहुदंड चित्र के लिए हमको ये सारणी यहाँ पर प्राप्त है, जिसमें वर्ष दिए गए हैं और विद्यार्थियों के परिणामों की श्रेणियाँ दी गई हैं। इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो हम रेखा ओ एक्स अक्ष पर वर्षों को अंकित करेंगे, रेखा ओ वाई अक्ष पर विद्यार्थियों की संख्या को अंकित करेंगे। अब क्योंकि ये बहुदंड चित्र है तो दो चीजों का हमको यहाँ पर ध्यान रखना है। एक तो ये जितनी भी श्रेणियाँ हैं इन सबके जो परिणाम परिणाम है उनको हमको एक तो सटा कर बनाना है और दूसरी बात ये है कि संकेत का प्रयोग हमको यहाँ पर जरूर करना है। तो हम सबसे पहले प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी और अनुत्तीर्ण के लिए संकेतों का चयन हमने कर लिया। अब हम जब ग्राफ बनाना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वर्ष 1985 में प्रथम श्रेणी में 20 विद्यार्थी, द्वितीय श्रेणी में 40 विद्यार्थी, तृतीय श्रेणी में 60 विद्यार्थी और अनुत्तीर्ण जो है वो 80 विद्यार्थी है। यहाँ हमने ये सटाकर जो एक ग्राफ बनाया है इनको हम संकेतों के आधार पर अलग-अलग कर लेते हैं, जो कि स्पष्ट रूप से प्रथम, द्वितीय, तृतीय श्रेणी और अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों को दर्शा रहा है। वर्ष 1986 की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि वर्ष 1986 में प्रथम श्रेणी में 30 विद्यार्थी, द्वितीय श्रेणी में 60 विद्यार्थी, विद्यार्थी, तृतीय श्रेणी में 80 विद्यार्थी और, और अनुत्तीर्ण 50 विद्यार्थी हैं। यहाँ पर हमने जो ग्राफ का निर्माण किया है उस ग्राफ में भी हम संकेतों के आधार पर विद्यार्थियों की श्रेणियों को हमने अलग-अलग कर लिया है। इसी प्रकार वर्ष 1987 में प्रथम श्रेणी में 30 विद्यार्थी, द्वितीय श्रेणी में 50 विद्यार्थी, तृतीय श्रेणी में 100 विद्यार्थी और अनुत्तीर्ण जो है वो 60 विद्यार्थी हैं।
यहाँ हमको जो ग्राफ प्राप्त हुआ है, इसको भी हम संकेतों के आधार पर प्रत्येक श्रेणी को हमने यहाँ पर अलग-अलग कर लिया है। वर्ष 1988 में हम देखते हैं कि प्रथम श्रेणी में 50 विद्यार्थी, द्वितीय श्रेणी में 40, तृतीय श्रेणी में 90 और अनुत्तीर्ण 70 विद्यार्थी हैं। यहाँ पर भी हमको जो दंड चित्र प्राप्त हुआ है उसको हमने संकेतों के आधार पर अलग-अलग बांट लिया है। तो इस पूरे ग्राफ में हम देख रहे हैं कि ये जो गुण है ये तीन या तीन से अधिक गुण जब होंगे तब हम इस प्रकार का जो मल्टीपल बार डायग्राम है वो हम बनाएँगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि जो प्रत्येक गुण है उनको हमको प्रत्येक वर्ष के लिए या जैसे भी हमको यहाँ पर जानकारी दी गई है उस आधार पर एक तो हम सटा कर बनाएँगे वो डायग्राम, और दूसरी बात संकेतों का प्रयोग हम वहाँ पर जरूर करेंगे ताकि वो सभी श्रेणियों को या आंकड़ों की प्रकृति को अलग-अलग रूप से प्रस्तुत कर सके और जो ग्राफ है वो स्पष्ट हो सके।
बहुगुणी दंड चित्र के बाद हम चलते हैं स्तूप चित्र की ओर। स्तूप चित्र जैसे कि नाम से स्पष्ट है, जब हम स्तूप चित्र का निर्माण करते हैं तो एक स्तूप की तरह हमको एक ग्राफ जो है वो प्राप्त होता है। सामान्यतः ये जो स्तूप चित्र होता है अगर उसको देखा जाए तो वो इसका प्रयोग हम किसी आयु वर्ग के स्त्री पुरुष या विद्यार्थियों के प्रतिशत ऐसे जो सामान्य आंकड़े होते हैं उनको प्राप्त करते हैं और उसके आधार पर हम बनाते हैं। जनरली जब ये स्तूप ये चित्र जब बनकर तैयार होते हैं तो इनका शेप स्तूप की तरह होता है, इसलिए हमें इसे हम इसे पिरामिड या स्तूप दंड चित्र भी कहते हैं। आइए स्तूप दंड चित्र को एक उदाहरण के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
स्तूप चित्र का प्रदर्शन करने के लिए यहाँ हमको एक टेबल में कुछ आयु वर्ग, साथ में पुरुषों की संख्या, स्त्रियों की संख्या और उनका योग दिया गया है। इस टेबल के आधार पर जब हम स्तूप चित्र का निर्माण करेंगे तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर हमने पुरुष और स्त्रियों की संख्या को रखा हुआ है और रेखा ओ वाई पर हमने आयु वर्ग को रखा हुआ है। यहाँ अन्य जो हमने ग्राफ बनाए हैं उससे हटकर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि एक्स एक्सिस पर ही हमने पुरुष और स्त्रियों की जो संख्या है उसको हमने दो भागों में अलग-अलग वर्गीकृत कर लिया है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि आयु वर्ग को हमने संख्यात्मक रूप में प्रदर्शित किया है, लेकिन हमने वहां पे उसको वर्गीकृत किया है, वर्ग में हमने उसको रखा हुआ है। तो जब हम इसका प्रदर्शन करेंगे ग्राफिकल तो हम देखते हैं कि सबसे पहले 20 से कम आयु वर्ग वाले जो पुरुष हैं, हमने पुरुषों की संख्या को यहाँ पर बाईं ओर और महिलाओं की संख्या, स्त्रियों की संख्या को हमने दाईं ओर रखा हुआ है। बीच में हम शून्य बिंदु पर पहले एक रेखा खींच देंगे। अब हम पुरुषों की संख्या अगर देखें तो 20 से कम पुरुषों की संख्या जो है वो 20,000 है। 20 से 30 आयु वर्ग की जो संख्या है वो 40,000 है।
30 से 45 जो आयु वर्ग है वो 8000 है, 45 से पैंसठ आयु वर्ग के 8000 है और पैंसठ से ऊपर आयु वर्ग के 5000 है। अब क्योंकि यहाँ पर हम विभिन्न अलग-अलग वर्गों का यहाँ पर हम आंकड़ों को यहाँ प्रदर्शित कर रहे हैं, इसलिए पहले जैसे हमने बनाए हैं ग्राफ वैसे ही हम यहाँ पे संकेत अलग-अलग कर लेंगे। यानी कि 20 से कम के लिए हमने अलग संकेत लिया है, 20 से 30 आयु वर्ग के लिए अलग संकेत, 30 से 35, 30 से 45 के लिए, फिर 45 से 65 के लिए और 65 से ऊपर के लिए अलग संकेत दिए गए हैं। अब अगर हम स्त्रियों की संख्या की बात करें तो हम एक्स एक्सिस के दाईं ओर इसको अंकित करेंगे, जो हमने शून्य पर एक आधार रेखा खींची हुई है उसके दाईं ओर से हम इसको अंकित करना शुरू करेंगे। तो हम देखते हैं कि 20 से कम आयु वर्ग की 18,000 स्त्रियां, 20 से 30 आयु वर्ग में 38,000, 30 से 45 आयु वर्ग में 7,000, 45 से 65 आयु वर्ग में 7,000 और 65 से ऊपर आयु वर्ग में 5,000 स्त्रियों की संख्या है। इस प्रकार हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो चित्र जब हम इनमें संकेतों को भी अंकित कर देते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो चित्र हमको यहाँ पे दिख रहा है वो एक स्तूप की भांति, एक पिरामिड की भांति दिख रहा है, इसीलिए इन्हें हम स्तूप चित्र कहते हैं। यहाँ पे अगर हम पैमाने की बात करें तो एक्स अक्ष पर हमने एक सेंटीमीटर को दस हजार के बराबर माना है।
अब आइए विचलन दंड चित्र पर एक नजर डालें। विचलन दंड चित्र में जो आंकड़े समय या स्थान के प्रभाव से परिवर्तित हो जाते हैं, उनका जो विचलन होता है, जो परिवर्तन होता है, उसको प्रदर्शित करने के लिए हम विचलन दंड चित्र का प्रयोग करते हैं। आइए विचलन दंड चित्र को भी एक उदाहरण के द्वारा और अधिक अच्छे से स्पष्ट करते हैं।
विचलन दंड चित्र के आधार पर जब हम ग्राफ की रचना करेंगे तो जैसा कि हमने इसके अर्थ में देखा कि विचलन दंड चित्र की रचना समय या स्थान के प्रभाव से समंकों में होने वाले परिवर्तन को प्रदर्शित करने के लिए की जाती है। इस सारणी में हम देख रहे हैं कि किस प्रकार ए बी सी डी से लेकर जे तक जो उत्पादन इकाइयां यहाँ पर है, इसमें किस प्रकार से प्रमाणित उत्पादन के बाद वास्तविक उत्पादन में परिवर्तन हुआ है। जैसे ए की अगर हम बात करें तो उत्पादन 300 से बढ़कर 340 हो गया, बी की हम बात करें तो 250 से बढ़कर 280 हो गया, सी की अगर हम बात करें तो 450 से बढ़कर 475 हो गया। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि आगे सभी में इसी प्रकार का विचरण या परिवर्तन हमको देखने को मिल रहा है। विचरणों की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि ए में 40 इकाई की वृद्धि हुई है, बी में 30 इकाई की वृद्धि हुई है, सी में 25 इकाई की वृद्धि हुई है। तो इस प्रकार ये जो विचरण है इसको प्रदर्शित करने के लिए हम ग्राफ का निर्माण करेंगे।
इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ बनाते हैं तो हम देखते हैं कि आधार रेखा पर जब हम संख्याओं को अंकित करते हैं तो आधार रेखा को हम दाएँ और बाएँ के बीच दो बराबर भागों में हम इसको बांट लेते हैं और शून्य वहाँ पर हम अंकित कर देते हैं। दाईं ओर हम सभी धनात्मक अंकों को यहाँ पर लिखते हैं जो धनात्मक विचरण हुए हैं, यानी कि कहें तो उत्पादन में जो वृद्धि हुई है। और बाईं ओर हम सभी ऋणात्मक विचरण को लिखते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं इस प्रश्न के आधार पर कि जहाँ उत्पादन में कमी हुई है। इस प्रकार हम सारणी के अनुसार जब ग्राफ का निर्माण करेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ए उत्पाद जब होता है तो वहाँ प्रमाणित उत्पादन 300 है और वास्तविक उत्पादन 340 है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 40 इकाई की वृद्धि हुई है। तो ए को हम वृद्धि की ओर यानी कि धनात्मक दिशा में 40 इकाई तक ले जाएँगे। वैसे ही जब बी का ग्राफ बनाएँगे तो हम देखेंगे कि 30 इकाई की वृद्धि हुई है, तो ये भी धनात्मक की धनात्मकता की ओर बी भी हम 30 इकाई तक ले जाएँगे। वैसे ही अगर हम सी को देखें तो सी में 25 इकाई की वृद्धि है, तो ये भी दाईं ओर यानी कि धनात्मक दिशा में 25 इकाई तक आगे बढ़ेगा ये ग्राफ। और वैसे ही डी को हम देख रहे हैं कि इसमें भी 15 इकाई की वृद्धि है, तो ये भी धनात्मक दिशा में 15 इकाई तक बढ़ेगा। इसी प्रकार ई में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर भी 10 इकाई की वृद्धि हुई है, तो ये भी धनात्मक दिशा में 10 इकाई तक बढ़ेगा। अब अगर हम F की बात करें तो हम देखते हैं कि F में माइनस टेन यानी कि 10 इकाई की कटौती हुई है, ऋणात्मक यहाँ पर हमको जो आंसर है वो मिला है, तो इसको हम ऋणात्मक दिशा में यानी कि आधार रेखा के बाईं ओर हम सारे ऋणात्मक जो अंक है उनकी हम प्रविष्टि करेंगे। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि F में 10 इकाई की कमी हुई है, तो हम इसको 10 इकाई तक इस ग्राफ को बढ़ाएँगे। जी में 15 इकाई की कमी हुई है, तो ऋणात्मक दिशा में हम इसको 15 इकाई तक बढ़ाएँगे। एच में 30 इकाई की कमी हुई है, तो इसको हम ऋणात्मक दिशा में 30 इकाई तक बढ़ाएँगे। आई में 40 इकाई की कमी हुई है, तो आई को हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आई को हम ऋणात्मक दिशा में 40 इकाई तक बढ़ाएँगे। और जे में 50 इकाई की कमी हुई है, तो जे को हम ऋणात्मक दिशा में 50 इकाई तक बढ़ाएँगे।
इस प्रकार हम देखते हैं कि धनात्मक और ऋणात्मक दोनों ही ओर हमको एक ग्राफ प्राप्त होता है, जो प्रमाणित और वास्तविक उत्पादन में क्या विचरण यानी कि क्या परिवर्तन आया है, क्या कमी या वृद्धि हुई है, उसको दर्शाते हुए बनाया गया है। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि पैमाना यहाँ पर हमने एक सेंटीमीटर बराबर दस इकाई लिया है और दूसरी बात, हम कमी और वृद्धि को स्पष्ट कर सके इसके लिए हमको यहाँ पर संकेतों का प्रयोग करना होगा। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि धनात्मक के लिए हमने अलग तरह का संकेत लिया है और ऋणात्मक के को हमने ब्लैंक छोड़ दिया है ताकि इन दोनों का डिफरेंस हमको पता चल सके।
तो आपने देखा कि किस प्रकार परिवर्तन या आंकड़ों का विचलन विचलन दंड चित्र के द्वारा हम बहुत अच्छे से स्पष्ट कर सकते हैं। इसके बाद अब हम एक नजर डालते हैं सरकन दंड चित्र यानी कि स्लाइडिंग ग्राफ पर। सरकन दंड चित्र लगभग द्विदिशा दंड चित्र की तरह ही होता है, जहां हम आ, कुल क्षेत्रफल को 100 मान लेते हैं और जो आंकड़े हमें प्राप्त होते हैं वो प्रकृति के आधार पर, उन आंकड़ों की जो प्रकृति है उसके आधार पर जब हम उनको वर्गीकृत करते हैं तो वो पूरा वर्गीकरण प्रतिशत के आधार पर किया जाता है। तो किस प्रकार इस दंड चित्र का निर्माण करेंगे, आइए एक उदाहरण के द्वारा इसे अच्छे से समझते हैं।
सरकन दंड चित्र जो कि द्विदिशा दंड चित्र के समान होता है, यहाँ पर हम कुल इकाई जो है उसको 100 मान लेते हैं और प्रतिशत अंतर्विभागीय दंड चित्र जो हम बनाते थे उसी के आधार पर सरकन दंड चित्र भी यहाँ पर बनाया जाएगा। इस सारणी में हम देख रहे हैं कि किसी स्कूल के विभिन्न कक्षाओं में छात्रों की सफलता और असफलता का प्रतिशत दिखाया गया है। दो यहाँ पर विभाग भी यहाँ पर दर्शाए गए हैं, दोनों विभागों को प्रतिशत के आधार पर यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सफलता और असफलता का प्रतिशत दिया हुआ है और कक्षा के जो विषय हैं उन विभिन्न विषयों को यहाँ पर अंकित किया गया है। इस पूरे टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि आधार रेखा पर बिल्कुल विचरण दंड चित्र की तरह हमने इसे दो भागों में बांट लिया है। दाईं तरफ हमने सफलता का प्रतिशत लिया है और बाईं तरफ हमने असफलता का प्रतिशत लिया है। दो भागों में बांटकर हमने बीचों बीच इसको शून्य अंकित करके हमने इसको दो भागों में बांट दिया है। अब जब हम सफलता के प्रतिशत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि विज्ञान विषय, विज्ञान या कृषि विषय में सफलता का जो प्रतिशत है वो 70 है, तो इस ग्राफ को हम 70 प्रतिशत तक यहाँ पर ले जाएंगे। वाणिज्य का जो सफलता का प्रतिशत है वो पैंसठ है, इसे हम पैंसठ प्रतिशत तक ले जाएंगे।
कला विषय का सफलता का प्रतिशत 30 है, 30 प्रतिशत तक हम इस ग्राफ को ले जाएँगे। विज्ञान विषय का जो सफलता का प्रतिशत है वो 50 है, तो हम उसको 50 प्रतिशत तक ले जाएँगे। और विज्ञान यानी जीव विज्ञान का जो प्रतिशत है वो सफलता का प्रतिशत वहाँ पर 60 प्रतिशत है, तो हम उसको 60 प्रतिशत तक ले जाएँगे। इस प्रकार क्योंकि यहाँ पर दो विपरीत जो चर है हमारे पास है, सफलता और असफलता है यहाँ पर, तो दोनों को हम अलग-अलग प्रदर्शित कर सके इसलिए हमने संकेतों का यहाँ पर प्रयोग किया है। तो तिरछी लाइन के द्वारा हम जो सफलता का प्रतिशत है वो जो ब्लॉक्स हैं उनको हम अलग कर देंगे और असफलता के प्रतिशत वाले जो ब्लॉक्स हैं उनको हम ब्लैंक रखेंगे ताकि हमको ये पता चल सके कि दोनों में दोनों अलग-अलग हैं। अब अगर हम असफलता के प्रतिशत की बात करें तो हम देखते हैं कि बाईं ओर जो है ऋणात्मक दिशा में हम उसको अंकित करते जाएँगे। विज्ञान या कृषि विज्ञान में अगर हम बात करें तो असफलता का प्रतिशत 30 है, वाणिज्य में 35 प्रतिशत, कला में 70 प्रतिशत, विज्ञान में 50 प्रतिशत और जीव विज्ञान में 40 प्रतिशत तक हम इस ग्राफ को ले जाएँगे। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि दोनों ओर धनात्मक दिशा और ऋणात्मक दिशा में ये ग्राफ बने हुए हैं। पैमाना यहाँ पर हमने एक सेंटीमीटर बराबर दस प्रतिशत माना है और दोनों के लिए सफलता और असफलता के लिए हमने जो इनके ब्लॉक्स, जो इनके ग्राफ बने हैं उनको अलग-अलग संकेत यहाँ पर हमने प्रदान किए हैं।